अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, यूनिट नंबर फोर का आखिरी टॉपिक है using children literature to teach mathematics का पार्ट टू पढ़ने जा रहे हैं और उसके अंदर हम देखेंगे कि अगर हमें मैथ से रिलेटेड ही बच्चों की स्टोरी बुक्स मिलती हैं तो उनमें क्या वैरायटी अवेलेबल है। तो कुछ तो हमारे पास कहानियाँ जो मैथ से रिलेटेड स्टोरी बुक्स हैं वो हैं Math Related Books, जिसके अंदर मैथ की डायरेक्ट डिस्कशन है और जो मैथ के प्रॉपर फंक्शंस हैं या इक्वेशंस हैं उनको डायरेक्टली डिस्कस किया गया है। आ, इसका मकसद ये है जो भी आपका मैथमेटिकल आइडियाज़ हैं वो बताया जाए और उसके बारे में बच्चों की जो है एक्सरसाइजेज उन्हें इनडायरेक्टली करवाई जाएँ कहानी ही की फॉर्म में, उसकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप की जाए। हमारे पास एक बहुत ही अच्छी ऑथर हैं, उनका नाम है पैट, और उन्होंने Math रिलेटेड एक सीरीज़ लिखी हुई है किताबों की। उनमें से एक किताब को आज हम थोड़ा सा देखेंगे आ, कि कैसे Math Related Books डिफरेंट हैं अगली वाली टाइप से। सो, उनकी एक किताब हमारे पास मौजूद है जिसका नाम है डोर बेल रैंग और बाय पैट हैचन्स। सो हमारे पास ये कहानी है और इसको हम देखते हैं। I have made some cookies for tea, she said Ma. Good, said Victoria and Sam. We are starving. Share them between yourself, said Ma. I made plenty. So माँ जो है वो अपने दोनों बच्चों को, जिसका एक का नाम है विक्टोरिया, दूसरे का सैम है, उन्हें कुकीज़ बना के दे रही हैं और उन्हें बता रही हैं कि मैंने बहुत ढेर सारे कुकीज़ बनाए हैं और और भी कुकीज़ मैं बना रही हूँ, आपके सामने वो कुकीज़ आने वाले हैं। So that's six each, said Sam and Victoria. They look um, good as grandma's, said Victoria. They smell as good as grandma's, said Sam. Sam और विक्टोरिया दोनों को उसकी स्मेल बहुत अच्छी लग रही है, उनको लग रहा है जैसे उनकी ग्रैंड माँ दादी बनाती थी ये कुकीज़ वैसी हैं। और uh, उन्होंने कुकीज़ को काउंट किया है और काउंट करने के बाद उन्हें अंदाज़ा हुआ है कि सिक्स सिक्स कुकीज़ ईच दोनों को मिलेंगे। पर इतनी ही देर में आ, दरवाज़े पे बेल बजती है और बेल बजती है और मदर जब बेल को खोलती हैं, दरवाज़े को खोलती हैं और देखती हैं कि बाहर कौन है, तो पता चलता है कि सैम और विक्टोरिया के कुछ फ्रेंड्स आए हैं, दो फ्रेंड्स और आ गए। सो आ, वो दोनों फ्रेंड जो हैं सैम और विक्टोरिया को उनके डाइनिंग टेबल के ऊपर ज्वाइन करते हैं और अब वो कुकीज़ की डिवीज़न दोबारा करते हैं कि हम चार लोग हैं और कितने कुकीज़ हैं और अब ये कितने लोगों में डिवाइड होंगे। सो इन the mean while दोबारा बेल बजती है और मज़ीद फ्रेंड्स जो हैं वो एंटर हो जाते हैं और उनको कहते हैं कि हमें ज़बरदस्त कुकीज़ की खुशबू आ रही है। और उनकी जो माँ होती है उन्हें कहते हैं कि सैम और विक्टोरिया डाइनिंग टेबल पे हैं अपने कुछ फ्रेंड्स के साथ। तो अब जैसे जैसे फ्रेंड्स ऐड ऑन होते जाते हैं और कुकीज़ उनकी टेबल पे आते जाते हैं, दे एक्चुअली लर्न डिवीजन कि हमने इनको कैसे डिवाइड करना है, हम कितने लोग हैं। So this is actually known as maths की डायरेक्ट जो है हमारी टीचिंग और मैथ की डायरेक्ट लर्निंग, जिसको हम क्या कहते हैं लिटरेरी टर्म्स के अंदर, आ, हम उनको कहते हैं Math Related Books, जिसमें मैथ के आइडियाज़ और कॉन्सेप्ट डायरेक्टली बताए जाएं।
सेकेंड टाइप जो हमारे पास आ जाती है वो आती है मैथ कॉन्सेप्ट बुक, जिसके अंदर डायरेक्ट टर्म्स या आइडियाज़ की जगह कॉन्सेप्ट जो है मौजूद होते हैं। और इनका पर्पस क्या होता है? इनका पर्पस ये होता है मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट जो है वो बच्चों को सिखाए जाएँ ताकि बच्चों को उनकी समझ आ सके। तो इसकी बेस्ट एग्जांपल हमें एक बुक सीरीज़ में मिलती है जिसको हम कहते हैं मैथ स्टार्ट, और ये स्टुअर्ट मर्फी की सीरीज़ हैं और उसमें से हम एक एग्जांपल देखते हैं कि ये क्या है। सो एग्जांपल आपके सामने है जस्ट इनफ कैरेट्स। और जस्ट इनफ कैरेट्स क्या है? इसके अंदर एक मदर है जो कि अपने बच्चों को लेके सुपर मार्ट जा रही हैं और वहाँ से वो कैरेट ख़रीदेंगी प्रॉबेबली या ग्रॉसरी करेंगी। और I want some more carrots, I really like carrots. Mother जो है वो अपनी शॉपिंग कार्ट के अंदर कैरेट्स डाल रही हैं और उनका बच्चा उन्हें कहता है कि मुझे कैरेट्स बहुत पसंद हैं, आप कुछ और ले लें। और वो उन्हें बताता है कि जब मैं इन्हें खाता हूँ तो मुझे बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है। सो, फिर क्या होता है? I know there are others who have many more carrots. Now the comparison of less and more, and these are the mathematical concepts. So अब बच्चा उन्हें बता रहा है कि मैं देख रहा हूँ यहाँ कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनके पास ज़्यादा कैरेट्स हैं हमारे से ज़्यादा, और फिर वो कंपेयर करता है कि हमारी कार्ट में सिर्फ एक बंच है, दूसरे की कार्ट में एक से ज़्यादा है। आ, जैसे कि अब कंपैरिजन में वो देख रहे हैं कि जो हॉर्स है उसकी कार्ट में बहुत ढेर सारी कैरेट्स हैं और जो बर्ड है उसकी कार्ट में उतनी ही कैरेट्स हैं जितनी कैरेट्स इनकी अपनी कार्ट में हैं। So comparing the same, more and the less in the pictures. उसके अलावा वो देखते हैं कि जो स्क्वेरल है उसके पास जो पीनट्स हैं आ, उसके पास थोड़ी सी पीनट्स मौजूद हैं और जो बर्ड है उसके पास सेम अमाउंट है किस चीज़ की, पीनट्स की आ, या किसी और चीज़ की, उसके पास पीनट्स की भी सेम अमाउंट है जितनी उनके पास है और उनके पास कैरेट की भी सेम अमाउंट है जितनी उनके पास है। तो you can see the difference. So it is the same story, लेकिन इसके अंदर कॉन्सेप्ट जो है वो इंट्रोड्यूस करवाए गए हैं और कितने अच्छे तरीके से, ना सिर्फ वर्ड्स में, बहुत सिंपल वर्ड्स में, बल्कि सिंपल पिक्चर्स के अंदर, इलस्ट्रेशन के अंदर मैथ की प्रॉब्लम कहानी में रिलेट की गई है। यहाँ तक कि उनको समझ में नहीं आती जब वो शॉपिंग कर रहे होते हैं, जब घर आते हैं तो पता चलता है बर्ड और हॉर्स दोनों उनके घर आ रहे हैं और उनकी माँ जो है उनके लिए कैरेट्स जो है प्रिपेयर कर रही है एज अ डिनर ताकि वो उन्हें सर्व कर सके। तो ये कहानी भी है, प्लॉट भी है, इंजॉयमेंट भी है और मैथ के कॉन्सेप्ट भी हैं।